दोस्तों, Shakti Knowledge Point के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे future perfect tense में negative sentence कैसे बनाते हैं। यकीन मानिए, अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो वीडियो के लास्ट तक में ना आपको future perfect tense में negative sentence बनाना आने लगेगा, ये मेरा वादा है। नहीं आए वीडियो को आप अनलाइक करके ज़रूर जाइएगा, और अगर आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर आप नए हों। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके पहले हम लोगों ने अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना सीखा है। अगर उस वीडियो को आप लोगों ने ना देखा हो किसी ने, तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। उसके बाद ये चीज़ें देखेंगे तो आपको बहुत चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि कहाँ यूज करते हैं, कैसे यूज करते हैं, ठीक है, कैसे पहचानेंगे, हर एक चीज़ मैंने वहाँ पे बताई है। यहाँ पे हम negative sentence बनाते हैं तो स्ट्रक्चर देखते हैं क्या स्ट्रक्चर होता है। देखिए स्ट्रक्चर यहाँ पे लिखा हुआ है कि सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना है, उसके बाद जो भी आपकी हेल्पिंग वर्ब होगी शैल और विल, ठीक है। देखिए आपको पता है कि जो हेल्पिंग वर्ब होती है future perfect tense में shall have और will have होती है, लेकिन जब हम negative sentence बनाते हैं तो क्या करना हमको कि आपको शैल और देखिए है तो दो पार्ट में, shall have और will have, sorry shall have को देखें तो शैल और have, will have को देखेंगे तो विल और हैव। क्या करना है, जब आपको निगेटिव बनाना है तो शैल या विल, इनमें से अगर एक को आपको कुछ भी जो आपको अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट लगाना है वो लगाएंगे। उसके बाद आपको नॉट लगाना है, उसके बाद आपको जो हेल्पिंग वर्ब का दूसरा पार्ट है उसको लगाना है। कहने का मतलब है अगर आपको निगेटिव बनाना है तो शैल नॉट हैव लिखेंगे या तो विल नॉट हैव लिखेंगे, ठीक है। यहाँ से देख लीजिए शैल नॉट हैव या तो विल नॉट हैव, कोई भी एक चीज़ जो आपके सब्जेक्ट में यूज हो सेंटेंस में। उसके बाद देखिए मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड जो कुछ भी आपके सेंटेंस में बच जाएगा। आई होप ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। अलग से अगर आप चाहो तो अलग से मैं लिख सकता हूँ। आपको क्या करना है कि शैल नॉट हैव या तो आपको लगाना है, या तो आप क्या लगाएंगे विल नॉट हैव लगाएंगे, ठीक है। इन दोनों में से जो आपका सब्जेक्ट जैसा होगा उसी अकॉर्डिंग लगाएंगे आप। चलिए सेंटेंस बनाना स्टार्ट करते हैं। पहला सेंटेंस क्या लिखा हुआ है, रमेश पाँच बजे तक टीवी ठीक नहीं कर चुकेगा। देखिए टीवी ठीक करने का मतलब क्या है, उसको रिपेयर कर रहा होगा, तो ठीक है। इस सेंटेंस को बनाते हैं। सबसे पहला हमारा देखिए सब्जेक्ट, सब्जेक्ट हमारा हो गया रमेश। उसके बाद हमको क्या लगाना है, हेल्पिंग वर्ब। तो देखिए रमेश आई और वी में नहीं आता, इसका मतलब क्या है, क्या यूज करेंगे हम, विल का यूज करेंगे। तो विल, इसके बाद देखिए नॉट, और उसका जो हेल्पिंग वर्ब का जो दूसरा पार्ट है, पहला पार्ट ये हो गया, फिर नॉट हो गया, जो दूसरा पार्ट है हैव, उसको यूज करेंगे, ठीक है। तो रमेश विल नॉट हैव. अब हमको क्या करना है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, मेन वर्ब क्या करना है, ठीक करना, ठीक करना दैट मीन्स रिपेयर करना, रिपेयर का थर्ड फॉर्म को यूज करना है। तो थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, रिपेयर्ड।
ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारा sentence, Ramesh will not have repaired. क्या रिपेयर्ड की बात हो रही, टीवी, तो हम लिख देंगे टीवी। अब कितने बजे तक, पाँच बजे तक। अब मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में कि अगर आपके सेंटेंस में तक आए तो आपको क्या करना है, टिल का यूज नहीं करना है, आपको किसका यूज करना है, बाई का। ठीक है, इसका यूज करना है, ना कि इसका, इसका यूज नहीं करना है, बाई का यूज करना है। तो क्या लिख देंगे, बाई, उसके बाद फाइव ओ क्लॉक, ठीक है, पाँच बजे तक। आई होप ये सेंटेंस आपको क्लियर हो गया होगा, यहाँ पे आपको कोई डाउट नहीं होगा। हमने क्या किया है कि रमेश, आपको मैंने बताया था कि जो हेल्पिंग वर्ब होगी दो पार्ट में है, तो आपको हेल्पिंग वर्ब के दोनों पार्ट के बीच में आपको नॉट लगाना है निगेटिव बनाते वक्त। उसके बाद थर्ड फॉर्म तो लगाते ही हैं। फिर देखिए तक के लिए मैंने क्या बोला, बाई का आप यूज कर लीजिए। उसके बाद जो भी आपका पाँच बजे तक लिखा है तो आप फाइव ओ क्लॉक लिख दीजिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सेंटेंस हम बनाते हैं। मैंने दो, मैं दोपहर तक कपड़े नहीं धो चुकूँगा या तो धो चुका हूँगा। ठीक है, बात वही है। बनाते इसको कैसे बनाएंगे, सबसे पहले सब्जेक्ट आई। अब देखो आई के साथ क्या हेल्पिंग यूज होती है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ कि shall have का यूज करेंगे आई और वी के साथ। आई कब अगर आपका सब्जेक्ट है तो वहाँ पे आपको हेल्पिंग वर्ब यूज क्या यूज करना है, शैल। ठीक है, चलिए तो आई शैल, अब चूंकि नॉट हमको बीच में लगाना है तो हमने नॉट लगा दिया, फिर हैव लगा दिया। पहला पार्ट हेल्पिंग वर्ब का, दूसरा पार्ट उसके बीच में हमने लगाया, देखिए नॉट। ठीक है, तो आई shall not have. अब हमको मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो मेन वर्ब यहाँ पे क्या, देखो धोना। और जब कपड़े धोने की बात हो या तो बर्तन धोने की बात हो तो वहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, वॉश, डब्ल्यू ए एस एच। अब लेकिन थर्ड फॉर्म लगाना है तो वॉश्ड हो जाएगा। तो I shall not have washed, क्या नहीं धो चुका भाई कपड़े, वॉश्ड द क्लॉथ्स। कब तक, दोपहर तक, यानी फिर तक के लिए हम लगा देंगे बाई, और दोपहर के लिए आपको पता है क्या बोलते हैं, नून, एन डबल ओ एन। ठीक है, आई होप ये सेंटेंस भी आपको बनाना आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस हम बनाते हैं। क्या लिखा है, तुम्हारे पहुंचने से पहले हम पैसे इकट्ठे नहीं कर चुके होंगे। ऐसे सेंटेंस मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में बताया था, और जब past perfect tense पढ़ रहे थे तो वैसे भी सेंटेंस हमने आपको बताया था। इसको बनाने का एक रूल है, देखिए जो आपको यहाँ बगल में लिखा हुआ है, करना क्या है कि जो पहले के बाद लिखा हुआ है ये, इसको आपको बना देना future perfect tense में। फिर पहले के लिए हम क्या लगा देना, बिफोर, और उसके बाद जो ये सेंटेंस आपको बचेगा इसके लिए आपको क्या लगा देना है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में आपको ट्रांसलेट कर देना है। बस सिंपल सा। इसको इकट्ठ पहले वो करें, ट्रांसलेट करें फ्यूचर परफेक्ट में, हम पैसे इकट्ठे नहीं कर चुके थे। इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए सब्जेक्ट इसमें क्या है, हम यानी वी, वी के साथ आपको पता है सेल का यूज करेंगे तो सेल, अब सेल के बाद हमको क्या लगाना है, नॉट, और उसके बाद हमको क्या लगाना है, हैव, है ना, सब्जेक्ट के हेल्पिंग वर्ब के दोनों पार्ट के बीच में नॉट। तो वी शैल नॉट हैव क्या करना भाई, हमारा मेन काम क्या है, पैसे इकट्ठा करना, यानी इकट्ठा करना। इकट्ठा करना का मीन्स होता है कलेक्ट, और कलेक्ट का थर्ड फॉर्म क्या होता है, कलेक्टेड, तो C O double L E T E D, collected हो जाएगा। तो we shall not have collected क्या, पैसे यानी मनी। उसके बाद ठीक है, ये पूरा हमारा सेंटेंस ट्रांसलेट हो गया, we shall not have collected money. अब देखो पहले, यानी जब future perfect tense कर लेंगे उसके बाद बिफोर लगाएंगे, पहले के लिए हम लगा दिए यहाँ पे बिफोर। उसके बाद हमको क्या करना है भैया, जो ये वाला सेंटेंस है इसको ट्रांसलेट करना है किस में, प्रेजेंट इंडेफिनिट में। और आपको पता है कि present indefinite tense में किसी भी प्रकार की कोई हेल्पिंग वर्ब यूज नहीं की जाती है, ठीक है। तो सब्जेक्ट लगाएंगे, मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा देंगे। तो क्या लिखा सब्जेक्ट यहाँ पे क्या आएगा, तुम्हारे यानी यू, और उसके बाद मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, मेन वर्ब क्या, पहुँचना, तो पहुँचना का मीन्स होता है रीच, ठीक है, और हो गया बस, बाकी इसमें तो कुछ है नहीं। अगर ये यू की जगह ही लिखा होता या तो सी लिखा होता तो रीचेज हो जाता, क्योंकि आपको पता है कि क्या लगाते हैं एस या ई एस कब, जब आपका सब्जेक्ट ही से इट किसी का नाम सिंगुलर हो, ठीक है। ये चीज़ें आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट मैंने बताई हुई है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो present indefinite tense की पूरी playlist बनी हुई है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो आई होप यहाँ पे जो मैंने तीन सेंटेंसेस आपको बताए हैं क्लियर हो गए होंगे। चलिए और सेंटेंस हम आगे बनाते हैं। चलिए दोस्तों इन सेंटेंस को हम बनाते हैं। तो सबसे पहले वही बात है कि आप इनको अपने प्रैक्टिस करिए, आप कोशिश करिए बनाने की। उसके बाद जब मैं बनाऊंगा आप कॉपी कर लीजिएगा कि आपने जो बनाया वो सही है या नहीं। चलिए बनाते हैं। फोर्थ सेंटेंस क्या लिखा कि वह ग्यारह बजे तक घर नहीं पहुंच चुकेगा, ठीक है। कैसे बनाएंगे, वह चुकेगा, लड़की की बात हो रही तो ही, और ही के साथ आपको पता है विल का यूज करेंगे तो ही विल, निगेटिव है तो नॉट हैव, तो ही विल नॉट हैव. उसके बाद मेन वर्ब क्या है, पहुंचना, तो रीच, और रीच का थर्ड फॉर्म क्या लगाएंगे, रीच्ड। तो he will not have reached कहाँ, घर यानी होम, तो he will not reached home अब ग्यारह बजे तक यानी by eleven o'clock. I hope ये सेंटेंस आपको क्लियर हो गया होगा। बहुत आसान था इसलिए मैं इसको बहुत डिटेल से नहीं कराया क्योंकि आप कर चुके होंगे, है ना। फिर क्या है सेंटेंस, वह शाम तक अपना कार्य पूरा नहीं कर चुकेगी। अब यहाँ चुकेगी, लड़की की बात हो रही है, वह है, बट क्या यूज करेंगे हम, सी। सी लड़की के लिए यूज होता है और ही लड़के या मेल के लिए। तो सी के साथ क्या यूज करेंगे, विल, उसके बाद नॉट लगा देंगे तो सी विल नॉट, उसके बाद हैव, उसके बाद मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, मेन वर्ब क्या है, पूरा करना। पूरा करना का मीन्स होता है आपको पता है कंप्लीट, ठीक है, या तो आप फिनिश, दो में से कोई भी यूज कर लो। तो he will not have completed, क्या, क्योंकि ये थर्ड फॉर्म क्यों लगाया, क्योंकि इसमें थर्ड फॉर्म ही यूज किया जाता है। क्या अपना कार्य, अपना कार्य तो सी के साथ हर लगा देंगे अपना के लिए, कार्य यानी वर्क। तो she will not have completed her work शाम तक यानी बाय इवनिंग। अभी मैं मान के चलता हूं कि जो तक वाला है ना, जो तक वाली कहानी है ये अब आपको क्लियर हो गई होगी, है ना। अब इसमें आपसे गलती नहीं होगी क्योंकि इतने सारे सेंटेंसेस मैंने तक वाले बता दिए हैं कि आप सब बन जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस क्या लिखा है, सर्दियों से पहले राजू भोपाल से कपड़े नहीं ला चुका होगा, ठीक है। लाने दो भाई, है ना, राजू को हम काहे परेशान हो, राजू है नाम लगा दो राजू को, ठीक है। उसके बाद राजू, इसके लिए हम क्या लगाएंगे, विल का ही यूज करेंगे, विल नॉट हैव. बस सब्जेक्ट देखना है, फिर आपको पता चल जाएगा कि shall have not लगाना है कि will have not लगाना है। तो राजू विल नॉट हैव, उसके बाद क्या करना है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो मेन वर्ब क्या है, लाना, काय मीन्स होता है लाना, ब्रिंग यानी होता है लाना, और ब्रिंग का थर्ड फॉर्म क्या होता है, bring, brought, brought, spelling B R O U G H T. तो Raju will not have brought, क्या नहीं लाया भाई, कपड़े, ब्रॉट द क्लॉथ, ठीक है, भोपाल से यानी फ्रॉम भोपाल, सर्दियों से पहले। देखो यहाँ पे और इसमें मेन वर्ब नहीं आई, इस वजह से हम ये वाला रूल नहीं यूज करेंगे, ठीक है। अगर यहाँ से आता सर कुछ ऐसा लिखा होता और मेन वर्ब भी आता पहले, पहले के पहले, ठीक है, तभी हम इस टाइप के रूल का यूज करेंगे। लेकिन सिर्फ अगर पहले आए और यहाँ पे कुछ भी ऐसे लिखा हुआ है एक सेंटेंस, तो वहाँ पे हम ये रूल यूज नहीं करेंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपल सा बिफोर लगा देंगे, बिफोर, और बिफोर यानी पहले के पहले क्या लिखा हुआ है, सर्दियों से यानी बिफोर विंटर, तो यहाँ जगह नहीं है, मैं नीचे लिख देता हूँ विंटर, ठीक है, और लास्ट में फुल स्टॉप। आई होप ये जितने भी सेंटेंस आपको मैंने बताए हैं वीडियो में अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। प्लीज़ अगर किसी भी प्रकार का आपको डाउट लग रहा हो, कहीं आपको लग रहा होगा कि यार यहाँ से हमको दिक्कत होने वाली है, तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। और आपको पता है जिन्होंने कमेंट, जो लोग कमेंट करके मुझसे पूछते हैं उनको पता है कि मैं हर एक कमेंट का जवाब देता हूं, अगर आप जेन्युइन कमेंट पूछते हो तो। हाँ, अगर आप अब्यूज़ करते हो तो उसको तो मैं हाइड कर दूंगा या तो रिपोर्ट करूंगा, उससे आपको भी दिक्कत होगी। बट अगर आप जेन्युइन कमेंट पूछोगे जहां से आपको कोई डाउट क्लियर हो नहीं हो रही है, तो उसका मैं आपको रिप्लाई करता हूं, एक या दो घंटे के अंदर आपको रिप्लाई दे दूंगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये सब चीज़ें आपके लिए है और आपको आना चाहिए, यही तो मेरा मकसद है।
ठीक है, चलिए इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। आपसे बस इतनी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं किया। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। भगवान आपका दिन शुभ रखे।